आज हमें BSc III Year के Nuclear physics paper के अंतर्गत नाभिकीय चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, समभारिक प्रचक्रण तथा समता के बारे में अध्ययन करना है। तो हम सर्वप्रथम नाभिकीय चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, इसका मान कितना होता है, इस पे बात करते हैं। तो जब कोई भी आवेशित कण किसी निश्चित बिंदु के चारों तरफ कक्षीय गति करता है, उसके चारों तरफ परिभ्रमण करता है, तो चूंकि आवेश का प्रवाह हो रहा है तो आवेश के प्रवाह से एक धारा उत्पन्न होती है, तो एक वर्तीय धारा उत्पन्न होती है। इस धारा के कारण एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। इस चुंबकीय क्षेत्र का घूर्णन बिंदु के सापेक्ष कक्षीय चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण म्यू एल कहलाता है तथा म्यू एल को निम्न सूत्र से दिया जाता है। म्यू एल बराबर E by twice M into L. यदि इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे तो यहाँ पर माइनस साइन लगा देंगे, म्यू एल बराबर minus E by twice M into L, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का चार्ज है वो नेगेटिव होता है। इसी प्रकार जब कोई आवेशित कण स्वयं के अक्ष पर घूर्णन या चक्रण करता है, स्पिन गति करता है, तब वह प्रचक्रणी द्विध्रुव आघूर्ण म्यू एस उत्पन्न करता है। म्यू के साथ सबस्क्रिप्ट में एस लगा दिया, एस स्पिन के लिए लगाया हुआ है। अतः म्यू एस बराबर E by M into S. Electron के लिए बात करेंगे तो ये जो ई है वो माइनस का आ जाएगा, minus E by M into S. तथा कुल चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण जिसे हम म्यू जे से लिखेंगे का मान निम्न सूत्र से दिया जाता है। सदिश म्यू जे बराबर G E by two M into J. यहाँ पर जो ये जे है कुल कोणीय संवेग होता है, ये एल प्लस एस यानी कि कक्षीय क्वांटम संख्या तथा स्पिन क्वांटम संख्या के बराबर होता है। तथा ये जो जे है ये दो मेथड से प्राप्त होता है, एक एल एस कपलिंग से होता है, दूसरा जे जे कपलिंग से होता है। यहाँ पर ये जो हमने नियतांक जी लिया है, ये जो नियतांक जी है ये घूर्णन चुंबकीय अनुपात कहलाता है, जायरोमैग्नेटिक रेशियो कहलाता है। इलेक्ट्रॉन की कक्षीय गति के लिए जी का मान एक प्राप्त होता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन जब कक्षीय गति कर रहा है तो उसके लिए जो घूर्णन चुंबकीय अनुपात है वो वन के बराबर होता है तथा इलेक्ट्रॉन की प्रचक्रणी गति के लिए यह दो प्राप्त होता है। तथा यदि किसी नाभिक में, किसी परमाणु में चक्रणी तथा कक्षीय गति दोनों ही हैं तो उस स्थिति में जी का मान एक से दो के मध्य कहीं प्राप्त होता है। तथा सदिश एल बराबर एल एच क्रॉस, यहाँ पर ये जो कक्षीय क्वांटम संख्या है उसका निरपेक्ष मान है एल एच क्रॉस है वो एच अपॉन टू पाई है, जहाँ पर एच है वो प्लांक नियतांक है, एवं एस बराबर एस एच क्रॉस। तथा इलेक्ट्रॉन के लिए जो कक्षीय चुंबकीय आघूर्ण है तथा स्पिन चुंबकीय आघूर्ण है, अब वो यदि हम जी ले लें, जी के फॉर्म में लिखें तो इस प्रकार से हम लिख सकते हैं म्यू एल सदिश बराबर जी एल म्यू बी एवं म्यू एस सदिश जी एस म्यू बी। यहाँ पर जो म्यू बी है वो बोर मैग्नेटॉन कहलाता है। इसकी value E H cross upon twice M या E H upon four pi M होती है। जब इनके मान रखकर इलेक्ट्रॉन का आवेश, एच की वैल्यू, पाई की वैल्यू था इलेक्ट्रॉन का मास की वैल्यू रखकर हम इसकी कैलकुलेशन करते हैं तो म्यू बी नौ पॉइंट दो सात इंटू टेन की power minus twenty four joule per tesla प्राप्त होता है। यह राशि बोर मैग्नेटॉन कहलाती है। अब चूंकि ये जो बात थी वो इलेक्ट्रॉन के लिए थी, तो इसी को आधार मानते हुए, इसी विवेचना के आधार पर नाभिक द्वारा उत्पन्न चुंबकीय आघूर्ण का मान ज्ञात किया जाता है। नाभिकों में प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन स्थित होते हैं तथा दोनों ही कक्षीय तथा चक्रणी गति करते हैं। जिस प्रकार इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों तरफ विभिन्न कक्षाओं में कक्षीय गति करता है तथा अपने स्पिन, अपने अक्ष पे स्पिन गति करता है, चक्रणी गति करता है, उसी प्रकार जो नाभिक में न्यूक्लियॉन हैं यानी कि प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन हैं, वो कक्षीय गति भी करते हैं तथा प्रचक्रणी गति भी करते हैं। प्रायोगिक परीक्षणों से ज्ञात होता है कि न्यूट्रॉन उदासीन होने के बावजूद, न्यूट्रॉन का नेट चार्ज है वो जीरो है, तो ये उदासीन होने के बावजूद भी चुंबकीय द्विध्रुवीय आघूर्ण उत्पन्न करता है जो कि ऋणात्मक होता है। इसका अर्थ यह लगाया जाता है कि उदासीन होने के बावजूद भी जब ये ऋणात्मक चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण उत्पन्न करता है तो न्यूट्रॉन में समान मात्रा में धनावेश तथा ऋणावेश वितरित हैं, ये बात इससे सिद्ध होती है। तथा नाभिकीय अवयवों का जो चुंबकीय आघूर्ण म्यू जे है वो निम्न सूत्र से दिया जाता है। तो न्यूक्लियनों के लिए चुंबकीय आघूर्ण म्यू जे बराबर जी जे म्यू एन। यहाँ पर जो राशि म्यू एन है वो E H cross upon twice M है। जब यहाँ पर इन नियतांकों की वैल्यू रखकर इसकी कैलकुलेशन करते हैं तो हमें म्यू एन की वैल्यू 5.05 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन जूल पर टेस्ला प्राप्त होती है। यहाँ पर जो राशि ये म्यू एन है इसे हम न्यूक्लियर मैग्नेटॉन या नाभिकीय मैग्नेटॉन के नाम से जानते हैं। प्रोटॉन के लिए जो जी जे है इसकी वैल्यू 5.586 प्राप्त होती है तथा न्यूट्रॉन के लिए जी जे की वैल्यू माइनस थ्री पॉइंट एट टू सिक्स प्राप्त होती है। हमारा अगला बिंदु है समता या Parity. तो ये जो Parity है ये क्या होती है? चूंकि किसी कण की अवस्था का वर्णन क्वांटम यांत्रिकी में तरंग फलन की सहायता से किया जाता है। क्वांटम यांत्रिकी में किसी कण की अवस्था को हम प्रदर्शित करेंगे तो उसके लिए कोई तरंग फलन की कल्पना की जाती है। माना यह तरंग फलन साई एक्स वाई जेड निर्देशांकों एक्स वाई जेड पर निर्भर करता है, यानी कि ये जो तरंग फलन है ये एक्स वाई जेड यानी निर्देशांकों का फलन है, निर्देशांकों के मान पे इसकी वैल्यू, इसका मान है वो निर्भर करता है। तो किसी कण की समता निर्देशांकों का प्रतिलोमन करने पर तरंग फलन के व्यवहार को दर्शाती है। यानी कि समता का जो मूल भाव है वो ये है कि जब हम निर्देशांकों का प्रतिलोमन कर दें, यानी उनके क्वाड्रेंट हैं वो अपोजिट डायरेक्शन में कर दें, तब उस फलन के मान पे क्या प्रभाव पड़ता है, क्या फलन का मान समान रहता है या फलन के मान की वैल्यू है वो ऋणात्मक हो जाती है। इस बात को दर्शाने वाले जो राशि है वो समता या Parity होती है। अर्थात जब x को माइनस एक्स, वाई को माइनस वाई तथा z को माइनस जेड कर दें तो यदि इस परिवर्तन का तरंग फलन के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है तो तरंग फलन की समता सम कहलाती है, यानी निर्देशांकों के प्रतिलोमन पर तरंग फलन के मान में कोई भी चेंज नहीं हो रहा है, तो उस तरंग फलन की जो Parity है, समता है, वो सम है। जबकि इस परिवर्तन से यदि तरंग फलन का चिन्ह परिवर्तित हो जाता है तो तरंग फलन की समता विषम होती है। यदि हम उदाहरण कोस एक्स और साइन एक्स का लें तो यदि कोस एक्स में कोस माइनस एक्स कर दें तो भी उसकी वैल्यू कोस एक्स ही रहती है, वैल्यू में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो जो कोस फलन है, कोज्या फलन है, वो सम, उसकी समता है वो सम है। यदि हम साइन एक्स लें तथा साइन एक्स में एक्स की जगह यदि माइनस एक्स प्रतिस्थापित कर दें तो परिणामी वैल्यू माइनस साइन एक्स हो जाती है। अतः जो साइन यानी जया फलन की जो समता है वो विषम होती है। तो सम समता होने पर psi minus x minus y minus z बराबर साई एक्स वाई जेड होगा, कोई वैल्यू चेंज नहीं होगी। और विषम समता होने पर psi minus x minus y minus z बराबर minus psi x Y Z होगा, यानी कि ऋणात्मक चिन्ह बाहर आ जाएगा। इसी प्रकार नाभिक की किसी अवस्था में समता ज्ञात करनी हो तो नाभिक की किसी भी अवस्था में समता है वो कक्षीय कोणीय संवेग पर निर्भर करती है। यदि नाभिक के एक न्यूक्लियॉन का कोणीय संवेग एल हो तो उस न्यूक्लियॉन की जो समता है P, Parity P है, वो माइनस एक की पावर एल होती है। तथा नाभिक की परिणामी समता उसके सभी अवयवों की समता के गुणनफल से ज्ञात की जाती है। माना यदि नाभिक के अवयवों का अलग-अलग कोणीय संवेग L A L B L C dash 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 हो तो उस नाभिक की जो कुल क्षमता है P बराबर P A P B P C dot dot, यानी कि इन सभी क्षमताओं के गुणनफल के योग के गुणनफल के बराबर होगी। अतः P बराबर माइनस एक की power L A plus L B plus L C plus जो भी हों। तो इस सूत्र से है ना नाभिक की जो परिणामी क्षमता है, रिजल्टेंट Parity है, वो ज्ञात की जा सकती है। अब इसमें महत्वपूर्ण बिंदु है कि यदि सम जेड तथा सम एन है, यानी प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन दोनों ही सम हैं, तो इस प्रकार के नाभिकों की क्षमता है वो सम होती है।
विषम जेड तथा विषम एन वाले नाभिकों की समता अयुग्मित प्रोटॉन तथा अयुग्मित न्यूट्रॉन के गुणनफल के बराबर होती है, अर्थात जेड विषम है, एन विषम है तो पी बराबर माइनस एक की power L N plus L P. यहाँ एल एन है वो न्यूट्रॉन का कोणीय संवेग है, एल पी है वो अयुग्मित प्रोटॉन का कोणीय संवेग है। Parity रूपांतरण के लिए यदि हम इसके संकारक की बात करें तो इस रूपांतर को प्रभावी बनाने वाला संकारक यूपी है तथा जब इसे दो बार लगाएं तो पुनः प्रारंभिक स्थिति प्राप्त हो जानी चाहिए, क्योंकि Parity है वो प्रतिलोमन करती है, प्रतिलोमन का प्रतिलोम स्वयं वही राशि होती है। अतः यदि दो बार लगाया जाए तो पुनः वही राशि प्राप्त हो जानी चाहिए। तो यदि हम Parity संकारक को यूपी से शो करें तो यूपी स्क्वायर बराबर वन। अतः Parity संक चूंकि Parity संकारक है वो एकिक संकारक भी होता है, तो एकिक संकारक के गुणधर्म से यूपी डैगर यूपी बराबर वन। अब इन दोनों से यदि हम तुलना करें तो यूपी डैगर बराबर यूपी, जब ये जो गुणधर्म है ये हर्मिटी संकारक का गुणधर्म भी है। अतः Parity संकारक हर्मिटी संकारक भी होता है। चूंकि हर्मिटी संकारक की जो आइगन वैल्यू होती हैं वो वास्तविक और परीक्षण योग्य होते हैं, अतः इसकी जो आइगन वैल्यू है वो वास्तविक हो गई और ऑब्जर्वेबल होंगी। अब किसी तरंग फलन साई आर पर यदि एक बार हम Parity रूपांतर ऑपरेटर लगाएं तो यूपी साई आर बराबर पी साई आर, यहाँ पर जो ये पी है वो आइगन वैल्यू है, Parity आइगन मान है। दोबारा से एक बार और अप्लाई करें तो यूपी यूपी साई आर बराबर UP P psi R, P बाहर ले लिया, यूपी अप्लाई हुआ साई आर पर तो वापस एक बार पी आएगा तो P into P psi R, यानी कि यूपी स्क्वायर साई आर बराबर P square psi R, but UP की पावर टू बराबर वन है तो पी स्क्वायर बराबर एक, जिससे पी बराबर प्लस माइनस, इसकी दो आइगन वैल्यू प्राप्त हो गई हैं। अतः पी बराबर प्लस वन, तो इस प्रकार की जो Parity है वो सम Parity अवस्था कहलाएगी, एवं जब p बराबर माइनस वन तो इस प्रकार की जो Parity है, इस प्रकार की जो समता है वो विषम समतावस्था या विषम Parity अवस्था कहलाती है।
इसी अध्याय में हमारा जो अगला बिंदु है वो है समभारिक प्रचक्रण iso spin. तो iso spin क्या होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के लिए इसके मान क्या हैं, वो हमें यहाँ पढ़ना है। तो नाभिकीय क्रियाओं के लिए नाभिक के दोनों कणों प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन को एक ही कण यानी कि इनको न्यूक्लियॉन बोलते हैं, तो एक ही न्यूक्लियॉन की दो अवस्थाएं माना जा सकता है। इस न्यूक्लियॉन की एक स्वतंत्रता की कोटि होती है तथा उस कोटि के संगत एक क्वांटम संख्या आई होगी। अर्थात प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को हम एक ही कण की दो अवस्थाएं मान लें, बस इनका जो स्पिन है या iso spin है वो अलग-अलग होगा, जो कि प्रचक्रण क्वांटम संख्या की तरह व्यवहार करती है। इस गुण को समभारिक प्रचक्रण कहा गया है। तो न्यूक्लियॉन के लिए बहुत सारी नाभिकीय राशियां बराबर होंगी, सिर्फ इनके जो प्रचक्रण हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के जो प्रचक्रण हैं वो अलग डायरेक्शन में होंगे। अतः समभारिक प्रचक्रण क्वांटम संख्या आई हाफ होती है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों के लिए ही इसका मान हाफ प्राप्त होता है, वन बाई टू प्राप्त होता है। तथा तीसरी अक्ष की दिशा में, थर्ड एक्सिस की दिशा में इनके दो मान होंगे। जो प्रचक्रण क्वांटम, समभारिक प्रचक्रण क्वांटम संख्या आई की जो थर्ड एक्सिस की बात करें तो उसके दो वैल्यू हैं। पॉजिटिव डायरेक्शन में I three बराबर प्लस हाफ, नेगेटिव डायरेक्शन में I three बराबर माइनस हाफ। तो इन दोनों राशियों से प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन में डिफरेंस प्राप्त होता है। अतः प्रोटॉन के लिए आई बराबर हाफ एंड I का जो तृतीय घटक है वो प्लस हाफ, इस प्रकार का मान प्राप्त होता है तो वह न्यूक्लियॉन प्रोटॉन होता है। तथा न्यूट्रॉन के लिए आई बराबर हाफ एंड तीसरी अक्ष के सापेक्ष इसका जो घटक है I three बराबर वो माइनस हाफ है, प्रोटॉन के अपोजिट डायरेक्शन में है। इस प्रकार का न्यूक्लियॉन है वो न्यूट्रॉन होता है। चूंकि नाभिकीय क्रियाओं में समभारिक प्रचक्रण है ये संरक्षित रहती है, इसको संरक्षित माना गया है। इस प्रकार नाभिकीय प्रचक्रण के आधार पर एक ही न्यूक्लियॉन के तीसरे अक्ष के सापेक्ष मान के आधार पर उनका विभाजन विभेद किया जा सकता है कि कौन सा न्यूक्लियॉन प्रोटॉन होगा तथा कौन सा न्यूक्लियॉन न्यूट्रॉन होगा।